36 गर्ड में गेडी बाल प्रतियोगिता आयोजित कर इसमें जुड खिलाडियों का होसला अवजाई के लिए संग के पदाधिकारियों ने बैठक कर चर्चा की जिसमें आगामी दिनों की तैयारियों को लेकर रूप रेखा तया की गई गेडी बाल एशोशियेशन 36 गर्ड द्वारा 36 गर्ड के महत्व को दर्शाते हुए नय खेल की शुरवात की गई है जिसके चलते एशोशियेशन के पदाधिकारियों ने रविवार को एक बैठक आहुत कर खेल से जुड़े विश्यों पर चर्चा की और आगामी दिनों इस आमंतरन प्रतियोगिता को आयोजित करने अपनी रूप रेखा बनाई इस अवसर पर एशोशियेशन के अध्यक्ष ने बताया कि 36 गर्ड के पारमपरी खेल गेडी में बॉल को जोड़कर एक नया खेल का रूप दिया गया है जिससे खेल प्रतियोगिता की सूची में 36 गर हर जिले में जा करके खेल प्रेमियों को एकठा करके उनका संगठन बनाके और टीमें बनाने के लिए प्रेरित कर रहे हैं अब क्योंकि अधिकतर जिलों में टीमें बन चुकी हैं कहीं एक, दो, तीन अब उनका एक राजिस्तरी आमंतरन प्रचयोगिता का आयोजन प्रस्तावित है जैसा कि आपने देखा कि बाकीवों से जो सुझावाई हैं उसकी अनुरूप हमारा प्रयास रहेगा कि आने वाले तिन्-चार सप्ता के अंदर ही ये राजिस्तरी आमंतरन प्रचयोगिता आयोजित की जाए इसका पहला आयोजन का उद्देश यह है कि 36 गड़ का अपना खेल अभी हम 36 गड़ ऑलम्पिक के नाम पे जिन खेलों में प्रतिभागीता देते हैं वो सारे ही खेल कहीं न कहीं और से आए हैं यह बात अलागे कि ग्रामीन परिवेश से जुड़े हुए है इस दिए हम उसको 36 गड़िया उलम्पिक के तहद खेलते हैं यह एक मात्र ऐसा खेल रहेगा जिसकी शुरुआच 36 गड़ से हुई है अपनी माटी से हुई है ग्रैंड एशियान न्यूस के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट